गणेशाय नमः। आज हम बात करेंगे धनु राशि के बारे में, संपूर्ण जानकारी एवं विशेष उपाय के बारे में। 15 मई से 31 मई तक 2024 धनु राशि वालों को मिलेगा लाभ। धनु राशि के स्वामी देवगुरु बृहस्पति है, जो आपके राशि स्वामी कौन है? गुरु बृहस्पति है। तो गुरु बृहस्पति बहुत ही शक्तिशाली गुरु है। तीनों लोकों में जो गुरु है, जितने भी देवता है उनके गुरु है बृहस्पति, जितने भी ऋषि मुनि है उनके गुरु है बृहस्पति, जितने भी मनुष्य है उनके गुरु है बृहस्पति। तो देव गुरु बृहस्पति बहुत ही शक्तिशाली गुरु है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे देव गुरु बृहस्पति को कैसे मजबूत करें, कैसे आपकी मनोकामना पूरी होगी, कैसे आपको फल मिलेगा। हालांकि मैंने एक वीडियो पहले ही से डाल रखी है जिसमें मैंने 1 मई से 31 मई तक पूरी जानकारी दे रखी है धनुराशि वालों के लिए कि कौन सा ग्रह आपको अच्छा लाभ प्रदान करेगा। तो वहाँ वीडियो पूरी देखें और विशेष लाभ जरूर उठाइए। इस वीडियो में बात करेंगे हम देवगुरु बृहस्पति आपको क्या-क्या लाभ प्रदान कर सकते हैं और देवगुरु बृहस्पति को तुरंत कैसे मजबूत करें। तो यहाँ वीडियो पूरी देखें और विशेष लाभ जरूर उठाइए। तो देवगुरु बृहस्पति ज्ञान के कारक है, बुद्धि के कारक है, नौकरी के कारक है, विवाह के कारक है, संतान के कारक है, सुख के कारक है, धन के कारक है और रक्षा करते हैं देवगुरु बृहस्पति आपकी, आपकी परिवार की। अगर सरकारी नौकरी में रुकावटें आ रही है तो आप देवगुरु बृहस्पति को मजबूत बनाएं, तुरंत आपकी सरकारी नौकरी के योग बनेंगे। विवाह में कोई अड़चन आ रही है तो आप देवगुरु बृहस्पति का उपाय करें, तुरंत आपके रास्ते खुलेंगे। संतान में कोई बाधा आ रही है तो आप तुरंत देवगुरु बृहस्पति की पूजा करें, देवगुरु बृहस्पति का व्रत रखें, तुरंत आपको अच्छा लाभ मिलेगा। घर में अशांति बनी है, बीमारी है तो देवगुरु बृहस्पति की पूजा करें, आपको अच्छा लाभ मिलेगा, धन लाभ होगा। और देवगुरु बृहस्पति गुरु है तो आपकी हमेशा रक्षा करेंगे गुरु बृहस्पति। तो देवगुरु बृहस्पति 15 मई से 31 मई तक कहाँ बैठे हैं? वृषभ राशि में बैठे, यानी कि शुक्र के घर में बैठे हैं। त्रिभाव में बैठे, यानी कि छठवां भाव में बैठे हैं। तो इस स्थान में शुभ ग्रह अच्छा फल नहीं देते। तो देवगुरु बृहस्पति आपको इतना अच्छा फल नहीं दे पाएंगे, क्योंकि 6, 8 और 12 इन स्थानों में देवगुरु बृहस्पति का बैठना आपको अच्छा लाभ नहीं देंगे। परंतु अगर आप उपाय करते हो, देवगुरु बृहस्पति को मजबूत बनाते हो, तो देवगुरु बृहस्पति क्या है? गुरु है, तो हर क्षेत्र में आपको अच्छा लाभ प्रदान करेंगे। अगर आप अच्छे कार्य कर रहे हो तो इस समय शनि महाराज जी कहाँ बैठे हैं? तृतीय स्थान में बैठे, कुंभ राशि में बैठे हैं। तो तृतीय स्थान पराक्रम स्थान होता है। तो देव शनि महाराज जी न्याय के देवता है, तो आप अच्छे कर्म करोगे तो अच्छा लाभ आपको जरूर देंगे। तो इस समय शनि महाराज जी आपको अच्छा लाभ प्रदान करेंगे।
तो आपने विशेष उपाय जरूर करने है। इस, इस उपाय को करने से आपको अच्छा लाभ मिलेगा। तो प्रथम उपाय क्या लिखा है मैंने, माता पिताजी की सेवा करनी है, उनका प्रतिदिन आशीर्वाद प्राप्त करना है और सभी का आदर सम्मान करना है। तो सबका आदर सम्मान करने से आपकी जन्म कुंडली में देव गुरु बृहस्पति मजबूत होते आपको अच्छा लाभ प्रदान करेंगे। दूसरा उपाय, आपने मंदिर में जाकर आपने साफ सफाई करना है। बहुत लोग जाते हैं धूप दीप प्रज्वलित करने के लिए, वहाँ कूड़ा करके आ जाते हैं, जिस कारण उनका अच्छा लाभ नहीं मिलता। आप धूप दीप मत जलाए, आप सिर्फ मंदिर जाए, साफ सफाई करें, आपको सात दिन के अंदर अंदर अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा, आपको लाभ मिलेगा सात दिन के अंदर अंदर, ठीक है। तो आपने साफ सफाई करना है। तीसरा उपाय, आपने पुस्तक दान करना है। कोई बच्चे होते छोटे, कोई गरीब बच्चे हैं, उनके पास पुस्तक नहीं है, कॉपी नहीं है लिखने के लिए, पेन नहीं है, पेंसिल नहीं है, तो आप पता करके आप देख सकते हो कि किस बच्चे के पास कौन सी पुस्तक नहीं है, कापी नहीं है, तो आप दुकान से खरीद कर उनको दे सकते हो। अगर आप यहाँ उपाय करते हो, यहाँ दान करते हो, तो आपकी मनोकामना देवगुरु बृहस्पति तुरंत करेंगे। धार्मिक पुस्तक आपने दान करना है मंदिरों में, ठीक है। तो जैसे कि कथा होगी, तो श्री सत्यनारायण जी की कथा होगी, अन्य कथा है, ठीक है, दान कर सकते हो। श्री रामायण की पुस्तक होगी, आप दान कर सकते हो। श्री गीता होगी, आप दान करें, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। अपने घर में भी रखें, पाठ पूजन करें। शिव चालीसा का दान करें, हनुमान चालीसा का दान करें, दुर्गा चालीसा का दान करें। अगर आप धार्मिक पुस्तक दान करते हो तो आपको अति उत्तम लाभ मिलेगा। तो सभी कार्य तुरंत बनेंगे आपके, यहाँ गारंटी है। तो देवगुरु बृहस्पति का यहाँ उपाय करने से आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। आप तुरंत इस उपाय को आजमाएं और लाभ प्राप्त करें, ठीक है। यहाँ वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें।